नमस्कार दोस्तों उसा किचेन फूर्ड में आपका स्वागत है दोस्तों सुबह गर्मा चटनी के साथ सन्वीच हो तो किसको पसंद लगता है साम चाय के साथ सभी को अच्छा लगता है खासतर बच्चों का फिबरेट नासता है तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं सन्वी देखिए सन्वीच बनाने के लिए हरी मूँ है इसी बहुत ही अच्छा बन कर तैयार होता है और देखिए हरा दो मिर्च कटा है ये तड़्ले के लिए राई और बारी कटी ही चार प्यार आधा निम्बू है इच्छे साथ लासुन की कलिया है और देखिए हमारा सब समान छटनी के लिए है झाल हम आम का चटनी बनाएंगे और देखिए हरी मूं के साथ सेंट बनाए और आम के चटनी चाहिए तो बहुत ही टेस्ट इसका लग आता है भूत ही स्वाधिष्ट लगता है एक बार बनाकर आप ट्राइ करें और कमेंट करके बताएं तो चलिए दोस्तों हम देखें संवीच के लिए सब समागरी है एक चम्मच जीरा है सागो जीरा और गरम मसाला एक चम्मच धनिया पाउडर और हल्दी है देखें हम गास जलाकर कड़ाही रख लिए हैं कड़ाही हमारी गरम हो चुकी हुए उसमें तेल डालेंगे जब तेल हमारा गरम हो जाएगा तो उसमें हम एक चम्मच जीरा डाल देते हैं इसकी बात राई जब राई हमारा अच्छा तड़क जाएगी तो इसमें हम दो हमेज़ कट्यू भी डाल दिये हैं अब इसमें हम अपना प्याज ले लेते हैं इसको हलके फिलिम पर हुणना है ज्यादा नहीं हुणना है इसको हम चलाते नहीं है देखिए हमारा प्याज हो चुका है अब इसमें हम अपना मुंग ले लेते हैं डाल देते हैं इसमें दोस्तों उसको ज्यादा नहीं सेकना एक से दो मिनट तक सेकना है बहुत ही नर्म होती है हरी मुंग है अब देखिए हमारा मुंग हो चुका है थोड़ा सपक गए तो इसमें हम अपना इस सब मसाला डालेंगे देखिए हल्दी है मसाला गरम मसाला इसमें ले लेते हैं अब इसको हम दो से तीन मट तक अब देखिए हम साथ ठालू बाल करके इसको मस अच्छे से मस करके रखे हैं इसको ले लेते हैं इसमें इसमें अधरक लासुन का पिश्ट डाल दिया है अच्छे से भून जाएगा हलके फ्लेम पर होना है आप देखिए इसमें हम स्वादों सा नमक ले लेते हैं इसको भी हम मिक्स कर दें और देखिए अब इसमें जो है नीवु कारस रखे हैं इसको हम डाल देते हैं इसे संवरी का स्वाद बहुत ही अच्छा होता है आपके पास नीवु नहीं तो चाट मसाला भी ले सकते हैं अब मार देखिए हो गया इसको हम फ्लिम आपकर करके रख देते हैं अब देखिए चटनी अपना हम तयार करेंगे इसमें हम तीन से चार चमस मिनारियल पाउडर ले ले लिए इसी चटनी का स्वाद बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है अब चटनी पर अपना तयार कर लेते हैं देखिए अब हम ब्रेट का एक पार्ट लिए हैं वहीं चटनी इस पर हम थोड़ा से लगाएंगे अब इसके बाद देखिए हम जो आलू का पिष्ट तयार की है इसको हम अच्छे से पर फैला दिया है और ब्रेट का एक पार्ट लेंगे इस पर मीठी चटनी लगाएं मीठी चटनी रहें ये सास लगाएं इसको अच्छे से चार तरफ रगा लिए अब इसी को उस पर करने वाला बरतन है अब इस पर हम अच्छे से ओल लगाएंगे देखिए चार तरफ हम इस पर लगा दें इसी पर लगका इसको हम पाइक करके इसको धीमी ही फ्लेम पर सेकना है दोनों साड से से सेकना है बहुत ही अलकी आचो देखिए हमारा समी बनतर त्यार होगा एक से दो मिनट लगता है ज्यादा नहीं इसी तरह हम सब बना लिए हैं एक बार बनाईए अब देखिए आब ही अपने घर पर बनाईए और हमारा च हमें कमेंट करके बताई हमारे वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद